नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमर और स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में, जहां पर हम बात करेंगे 2023 new Tata Nexon second top variant के बारे में, यानी कि fearless S dual tone variant के बारे में। पेट्रोल के अंदर इस गाड़ी की एक शोरूम कीमत है थर्टीन लाख रुपीज़। आज की इस वीडियो में मैं आपको इसका एक डिटेल्ड वॉक अराउंड रिव्यू करके दिखाऊंगा, क्या क्या फीचर्स आपको exterior और interior में दिए गए हैं। दोस्तों, इस वीडियो को शूट करने के लिए अभी मैं आया हूँ सागर मोटर्स दिलशाद गार्डन पे, और सागर मोटर्स जो है वो यहाँ पे टाटा का सबसे बड़ा जो डीलर है वो इंडिया के अंदर है। ये सबसे ज़्यादा गाड़ियाँ बेचते हैं और सबसे ज़्यादा गाड़ियाँ ये सर्विस भी करते हैं। तो अगर आप जल्दी से जल्दी डिलीवरी लेना चाहते हैं तो इनको कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सबसे पहले आपको देखिए, आप फ्रंट में यहाँ पे आपको गाड़ी के अंदर एलईडी जो डीआरएल्स हैं वो मिलते हैं, एलईडी प्रोजेक्टर हेडलाइट्स आपको गाड़ी के अंदर दी गई हैं और कॉर्निंग आपको फॉग लाइट्स जो हैं वो भी दी गई हैं गाड़ी के अंदर। फ्रंट में आपको यहाँ पे दो पार्किंग सेंसर्स दिए गए हैं और फ्रंट में आपको यहाँ पे कैमरा भी दिया गया है, क्योंकि गाड़ी के अंदर 360 जो कैमरा है वो आपको मिलता है। और फ्रंट की ग्रिल्स और आप देख सकते हैं यहाँ पे जो इस कलर के अंदर, पर्पल कलर के अंदर जो गाड़ी की लुक्स आ रही है निकल के, वो बिल्कुल ही एकदम डिफरेंट जो लुक्स हैं यहाँ पे हैं। बात करें अगर हम साइड प्रोफाइल की, तो साइड प्रोफाइल से भी आप देख सकते हैं गाड़ी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बेहतरीन लग रही है देखने में। 16 इंच के यहाँ पे आपको जो टायर साइज है वो मिलता है, two one five by sixty R sixteen profile है। फ्रंट के दोनों टायर्स में डिस्क ब्रेक और रियर टायर में drum brakes. Piano black colour की फिनिशिंग में O R B Ms with indicator, और यहाँ पे भी आपको जो साइड में आप देख सकते हैं नीचे कैमरा दिया गया है। इलेक्ट्रिकली आप इनको फोल्ड कर सकते हैं, इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हैं। Body colour door handles with request button आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलता है। ऊपर की साइड आपको रूफ रेल्स दी गई हैं, साथ के साथ सनरूफ का ऑप्शन मिलता है और पियानो ब्लैक कलर की फिनिशिंग में यहाँ पे जो रूफ है आपको वो दी गई है। अब आप एक बार इसकी साइड प्रोफाइल की लुक्स देखिए। गाड़ी की जो लेंथ है वो 3995 mm की है, गाड़ी की विड्थ है 1804 mm की, हाइट है 1620 mm की, और जो यहाँ पे इसका व्हील बेस है वो है 2498 mm का। तो इस तरीके की लुक्स यहाँ पे निकल के आती है न्यू टाटा नेक्सॉन की साइड प्रोफाइल से। और पियानो ब्लैक कलर की फिनिशिंग आप यहाँ पे साइड में भी गाड़ी के अंदर देख सकते हैं, जो इसकी लुक को और भी ज़्यादा इन्हांस कर रही हैं। पीछे की साइड आपको यहाँ पे दिया गया है शार्क फिन एंटीना और स्पॉइलर आपको गाड़ी के अंदर दिया गया है। बैक ग्लास के अंदर आपको यहाँ पे डिफोगर का ऑप्शन मिलता है, लेकिन वाइपर का ऑप्शन जो है वो नहीं मिलता है। और ये जो टेल लाइट्स हैं ये आपके कनेक्टेड टेल लाइट्स हैं। पीछे की साइड आपको दोनों साइड रिफ्लेक्टर्स मिलते हैं। दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स जो हैं वो भी आपको गाड़ी के अंदर दिए गए हैं। और अब आपको दिखाता हूँ, देखो यहाँ पर आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा दिया गया है। इसकी क्वालिटी मैं आपको interior में चल के भी ज़रूर दिखाऊंगा। एक बार आप देखिए यहाँ पे ये जो टेल लाइट्स हैं ये बिल्कुल कनेक्टेड हैं आपकी साइड से, और बिल्कुल कम्प्लीटली एक नई सेटअप की ये टेल लाइट्स हैं, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत भी यहाँ पे आपको मिलने वाली है। जब आप रियर डिज़ाइन से इस गाड़ी को देखेंगे तो आप देखेंगे काफ़ी ज़्यादा शार्प डिज़ाइन जो है वो यहाँ पे बनाया गया है। जब आप फोकस करेंगे तो आपको हल्का सा हैरियर की भी याद आएगी।
अब बात करते हैं interior के बारे में। ये इसका ड्राइवर साइड डोर है, चारों ही पावर विंडोज़ के आपको कंट्रोल्स मिलते हैं। यहाँ पे आपको क्रोम फिनिशिंग में डोर ओपनर और यहाँ से आप इलेक्ट्रिकली एडजस्ट कर सकते हैं, इलेक्ट्रिकली फोल्ड कर सकते हैं ओ को। नीचे की साइड स्पीकर दिया गया है, बोतल होल्डर का स्पेस, और जो आपका ड्राइवर साइड गिलास है इसको आप one touch up one touch down भी कर सकते हैं। Interior में भी आप देख सकते हैं जो सीट्स का क्वालिटी है, कलर है, काफ़ी बेहतरीन आपको मिलता है। यहाँ पे ड्राइवर साइड सीट आप मैनुअली हाइट भी एडजस्ट कर सकते हैं, फैब्रिक सीट्स मिलती हैं, दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं और ड्यूअल टोन फिनिशिंग में ये सीट्स का जो कलर है वो यहाँ पे आपको मिलता है। और आप देख सकते हैं बिल्कुल नए ज़माने का जो interior है वो इस गाड़ी के अंदर अब यहाँ पे दिया गया है। ये इस गाड़ी का स्टीयरिंग है जो कि आपका इलेक्ट्रिक स्टीयरिंग है, टिल्ट एडजस्ट आप इसको कर सकते हैं। और देख सकते हैं जो टाटा का लोगो है वो एल्यूमिनेटेड यहाँ पे है, यानी कि अगर आप इसका इग्निशन ऑफ करेंगे तो यहाँ से ये लोगो जो है वो जैसे कि अभी चला गया ऐसे चला जाएगा। इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन आपको ड्राइवर के लेफ्ट हैंड साइड पे यहाँ पे दिया गया है। अब मैंने इग्निशन ऑन करा तो आप देखो यहाँ पे ये लोगो दोबारा से आ गया है। और ये जो आपका स्टीयरिंग है ये टू स्पोक स्टीयरिंग है, लेदर रैप्ड स्टीयरिंग है, काफ़ी अच्छी ग्रिप इसकी यहाँ पे है और पकड़ने में भी काफ़ी सही फील हो रहा है। लेफ्ट हैंड साइड पे आपको ऑडियो के controls, call connect, disconnect, Bluetooth connectivity, right hand side पे एमआईडी के कंट्रोल, साथ के साथ जो क्रूज कंट्रोल वगैरह है वो यहाँ पे आपको सब कुछ देखने को मिलता है। डिजिटल आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है यहाँ पे गाड़ी के अंदर, जिसके अंदर आपको T P M S, trip A, trip B, average fuel economy, distance to empty, साथ के साथ गाड़ी का ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन है, ऑफ है, सारी इन्फॉर्मेशन ये आपको दिखाता है। और ये है 10.25 इंच की टच infotainment system, जिसके अंदर आपको काफ़ी सारे features देखने को मिलते हैं। Bluetooth connectivity, Android Auto, Apple CarPlay आपको यहाँ पे गाड़ी के अंदर जो wireless है वो दिया गया है, wireless चार्जिंग मिलती है। और देखो आप जब आप लेफ्ट इंडिकेटर देंगे या राइट इंडिकेटर देंगे तो उसी साइड का जो व्यू है वो यहाँ पे दिखाती है। साथ के साथ 360 जो कैमरा है उसकी क्वालिटी भी काफ़ी टॉप नॉच यहाँ पे मिलती है। एंगल आप अलग अलग सेलेक्ट कर सकते हैं, टू डी, थ्री डी, आप सब कुछ यहाँ पे इसमें कंट्रोल कर सकते हैं। और इसकी जो क्वालिटी है काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है। आफ्टर मार्केट आपको इस क्वालिटी का 360 कैमरा कभी भी देखने को नहीं मिलेगा। नीचे की साइड यहाँ पे आपको देख सकते हैं जो कंट्रोल्स हैं वो यहाँ पे दिए गए हैं एसी के साथ के साथ टेम्परेचर के, वो फिजिकल है। उसके अलावा हर एक कंट्रोल आपको यहाँ पे टच मिलता है, चाहे आपको 360 कैमरा ऑन करना हो, चाहे डोर लॉक अनलॉक कुछ भी ऐसा हो तो वो आपको टच मिलता है। 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट दे रखा है, एक यूएसबी टाइप सॉकेट, एक सी टाइप सॉकेट, और ये है इसका gear lever, six speed manual transmission. और यहाँ पे आपको तीनों मोड्स मिलते हैं, eco mode, drive mode, city mode. Wireless charging का ऑप्शन दिया गया है और सेंटर में आपको आर्मरेस्ट भी दिया गया है। नॉर्मल स्टोरेज के साथ ये यहाँ पे है। सॉफ्ट टच का जो यूज़ है वो यहाँ पे इसमें किया गया है फैब्रिक के साथ। अब ये इस गाड़ी की की है, दोनों ही आपको चाबियों के अंदर सेंटर लॉकिंग का ऑप्शन मिलता है, रिमोट की मिलती है, चार बटन्स दिए गए हैं यहाँ पे इसके अंदर। और आपको दिखाता हूँ, ये सबसे अच्छी चीज़ है कि यहाँ पे आपको ऑटो डिमिंग IRVM, roof में आपको एलईडी लाइट और interior जो है वो आपका रूफ का वो ब्लैक कलर में आपको देखने को मिलेगा। वन टच आप इसकी सनरूफ को ऑन कर सकते हैं यहाँ पे, और साथ के साथ अगर आप लॉन्ग प्रेस करके रखते हैं तो वन टच आप इसको क्लोज भी यहाँ पे कर सकते हैं। व्यू काफ़ी सही है इसका। यहाँ पे आपको को ड्राइवर साइड एक छोटे साइज का वैनिटी मिरर मिलता है, कोई भी लाइट यहाँ पे नहीं है, फोल्डेबल ग्रैब हैंडल्स दिए गए हैं और ड्राइवर साइड आपको सिर्फ यहाँ पे टिकट होल्डर का जो स्पेस है वो मिलता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका ग्लोव बॉक्स, क्योंकि टाटा फेमस है अपनी गाड़ियों के बड़े ग्लोव बॉक्स के लिए, तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ा ग्लोव बॉक्स मिलता है। दो एरिया इसके अंदर दे रखे हैं, नीचे एक अपर पार्ट में अलग इसको डिवाइड कर रखा है। लाइट भी आपको इसके अंदर मिलती है। और सबसे खास अपग्रेड आपको दिखाता हूँ, देखो यहाँ पे तो आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन है, लेकिन ये जो फिनिशिंग है प्लास्टिक की और नीचे यहाँ पे सॉफ्ट टच का देना, ये एक नया वेलकम है। मतलब interior की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अब अपग्रेड कर दी गई है। यहाँ पे आपको रियर में भी एक पावर विंडो का स्विच मिलता है। ये जो पर्पल कलर यहाँ पे ये दरवाजों में यूज़ किया गया है, ये भी आपका सॉफ्ट टच में यहाँ पे है। पियानो ब्लैक कलर की फिनिशिंग में डोर हैंडल है। और ये है इस गाड़ी की रियर की सीट। 60-40 स्प्लिट में आप इसको फोल्ड कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं, सेंटर में आर्मरेस्ट दिया गया है, दो कप होल्डर का स्पेस है। और इन सीट्स की जो कुशनिंग है, जो अंडर थाई सपोर्ट है, वो काफ़ी कमाल है। यहाँ पे आपको रियर में एसी वेंट, दो मोबाइल चार्जिंग सॉकेट। और अब आपको दिखाता हूँ स्पेस। ड्राइवर साइड सीट मेरी हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट है, मेरी हाइट पाँच फुट ग्यारह इंच है, तो लगभग तीन इंच के आसपास यहाँ पे नी रूम मिल पा रहा है। और अंडर थाई सपोर्ट काफ़ी कमाल की है। जब आप रियर सीट पे बैठते हैं तो इस तरीके की फिनिशिंग आपको गाड़ी के interior की देखने को मिलती है। और ये सेंटर में जो आर्मरेस्ट है ना, ये आपका थोड़ा फ्लेक्सिबल आर्मरेस्ट है, यानी कि आपके कंफर्ट के हिसाब से थोड़ा सा ऊपर नीचे भी ये हो जाता है। फिलहाल अब आपको दिखाता हूँ, देखो रियर सीट पे भी यहाँ पे आपको दोनों ही साइड फोल्डेबल ग्रैब हैंडल्स और कोट होल्डर हुक का जो ऑप्शन है वो गाड़ी के अंदर यहाँ पे दिया गया है। Interior में बैठने के बाद काफ़ी फ्रेश फील हो रहा है। ये जो कलर है मुझे काफ़ी सही लग रहा है, आपको कैसा लग रहा है आप कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं, क्योंकि एक बिल्कुल वेलकम तरीके से आप, मैं कहूँगा कि गाड़ी को जब आप रियल में देखोगे ना तो ज़्यादा सही आपको देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं बूट की। रियर में आपको यहाँ पे पार्सल ट्रे भी दी गई है और जो बूट स्पेस है वो गाड़ी का बढ़ाया जा चुका है, तो अब ये हो चुका है तीन सौ बयासी लीटर का, यानी कि 382 लीटर का बूट स्पेस। बूट में यहाँ पे आपको एक हेलोजन लाइट भी मिलती है और यहीं पे नीचे आपको जो स्पेयर व्हील है वो मिलता है, जो कि एक प्रोफाइल छोटा है, one ninety five by sixty R sixteen इसकी प्रोफाइल यहाँ पे इन्होंने दे रखी है। जो नॉर्मल और चारों टायर्स हैं वो आपको 215 प्रोफाइल के मिलते हैं, वो थोड़े से बड़े टायर्स यहाँ पे गाड़ी के अंदर हैं। अब बात करते हैं देखो इंजन स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो इस गाड़ी के अंदर आपको पेट्रोल व डीजल दोनों ही इंजन स्पेसिफिकेशंस जो है वो मिलती हैं, लेकिन अभी मैं पेट्रोल की बात करूंगा। सेम जो पेट्रोल इंजन आपको पहले मिलता था 1.2 लीटर का 3 cylinder turbocharge petrol engine, वही मिलता है। 118 bhp की पावर प्रोड्यूस करता है, 170 Nm का टॉर्क। लेकिन बड़ा बदलाव यहाँ पे सेफ्टी में किया गया है। अब आपको गाड़ी के अंदर base variant से ही स्टैंडर्ड 6 airbag, ABS, EBD जैसे फीचर्स जो हैं वो मिलेंगे। और ये इस गाड़ी का सेकंड टॉप वेरिएंट है, तो इसके अंदर आपको TPMS वगैरह और ये कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स जो हैं वो और देखने को मिलेंगे। बात करें अगर फ्यूल की, तो इस गाड़ी के अंदर आपको 44 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है और माइलेज का कंपनी का कहना है कि 23.64 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज ये गाड़ी हाईवे के ऊपर मैनुअल ट्रांसमिशन में देगी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट फीचर्स बता दिए हैं, exterior के भी, इंटीरियर के भी, हर एक चीज़ डिटेल्ड में यहाँ पे शेयर करी है। कैसी लगी आपको ये गाड़ी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो कैसी लगी वो भी ज़रूर बताइएगा, अपने दोस्तों के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू वेरी मच.